नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss season 16 के आने वाले Weekend Ka VAAR के एपिसोड में टीना दत्ता जो है सबसे बड़ा फैसला जो है वो लेने वाली है। टीना दत्ता शो छोड़ना चाहती हैं। सबसे बड़ा फैसला टीना दत्ता ने लिया है सलमान के वार के बाद। और अगर आपको यह लग रहा होगा कि शालीन भनोट की वजह से टीना दत्ता जो है शो छोड़ने का फैसला लिया है तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि यहां पर एक और रीजन जो है वो निकलकर सामने आ रहा है। क्या हुआ ऐसा Weekend Ka VAAR के एपिसोड में जिसके बाद यहां पर, अ, टीना दत्ता ये कह रही हैं कि वो शो में नहीं रहना चाहती। एक्चुअली मैं आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, जब शालीन भनोट ने ये कहा टीना दत्ता को कि वो वॉलंटरी एग्जिट कर रहे हैं शो से, तब यहां पर टीना दत्ता ने क्या किया, टीना दत्ता ने ये कहा कि मैं शो को छोड़ना चाहती हूं, मैं भी शो में रहकर क्या करूंगी, मैं शो में रहकर क्या करूंगी, मैं एक कॉर्नर में बैठी रहूंगी और साथ ही साथ यहां पर एक सोफे की तरह सिर्फ और सिर्फ बैठी रहूंगी, तुम्हारे बिना मेरा दिल नहीं लगेगा, तुम्हारे बिना जो है मेरा मन नहीं लगेगा। टीना दत्ता की एक्टिंग जो है वहां पर पूरी तरह से चालू रहती है। और टीना दत्ता को यह लगता है कि जो उन्होंने फैसला लिया स्टैन और साथ ही साथ शालीन को लेकर वो बिल्कुल सही था। लेकिन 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 Weekend Ka VAAR के एपिसोड में यहां पर टीना दत्ता को Salman Khan जो हैं जमकर क्लास लगाने वाले हैं। टीना दत्ता को गद्दार बुलाते हुए नजर आएंगे और टीना दत्ता को Salman Khan कहने वाले हैं कि तुम जिस थाली में खाती हो उस थाली में छेद करती हो और तुम किसी की सगी नहीं हो, तुम नागिन हो, नागिन। अब ये सब चीजें जो हैं वो क्यों कहने वाले हैं? सबसे पहले Salman Khan कहते हुए नजर आएंगे कि क्या तुम वहां पर मौजूद थी शालीन और जब स्टैन के बीच में झगड़ा हो रहा था, शालीन को मारने के लिए जब शिव ठाकरे जा रहा था, क्या तुम वहां पर थी? तो तुमने एक बार भी Bigg Boss के मेकर से ये क्यों नहीं कहा कि यहां पर मैंने, मैं वहां थी नहीं तो मैं कैसे फैसला ले सकती हूं? तुमने बिना देखे सोचे समझे जो है कह दिया दोनों की गलती है। ये बात जो है वो कहते हुए नजर आएंगे दोस्तों Salman Khan. अब Salman Khan को लेकर, टीना दत्ता को लेकर, ये टीना दत्ता जो है वो ये सोच रही थी कि Salman Khan जो हैं वो इस बात को लेकर जो है अप्रिशिएट करेंगे। Salman Khan को लेकर टीना दत्ता यही सोच रही थी, लेकिन Salman Khan ने भी जब टीना दत्ता का साथ नहीं दिया और साथ ही साथ शालीन तो अब पूरी तरह से पूरी तरह से अलग हो चुके हैं टीना से, और यहां पर शिव ठाकरे और स्टैन, एमसी स्टैन और बाकी के सारे घरवाले भी टीना दत्ता पर विश्वास नहीं करते हैं। तो ऐसे में यहां पर टीना दत्ता जो पहले एक्टिंग कर रही थी ना, वो वाकई में आप कहते हुए नजर आएगी कि मैं घर में रहना नहीं चाहती, Bigg Boss दरवाजा खोलो, यहाँ पर मैं जो शालीन हैं और स्टैंड से पहले ही मैं घर से बाहर निकल जाती हूँ, ये बात कहते हुए नजर आएगी दोस्तों टीना दत्ता, और फूट फूट कर रो पड़ेगी और साथ ही साथ कहते हुए नजर आएगी कि दरवाजा खोलो, मुझे इस शो से, शो में रहना नहीं है, मुझे इस शो से बाहर जाना है। वेल, इस हफ्ते तो बहुत कुछ हुआ। पहले सुंबुल जो है वो शो से बाहर निकलने की बातें कर रही थी, इसके बाद जो शालीन है वो वॉलंटरी एग्जिट लेने की बातें कर रहे थे और एमसी स्टैन को तो वाकई में जाना चाहिए था क्योंकि उन्होंने तो बहुत बड़ी गलती की थी। अब यहाँ पर जो टीना मैडम है वो कह रही है, हालांकि टीना मैडम जो कह रही हैं वो पूरी तरह से फेक है, ड्रामा है, कैमरों के लिए है, ये तो आप सभी दर्शक पूरी तरह से जानते हैं। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब।